नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। विश्व कप के बाद धोनी के ऊपर काफ़ी सवाल उठे हैं, काफ़ी आलोचनाएं हो रही हैं, लेकिन अब धोनी वेस्टइंडीज़ टूर पर नहीं गए हैं। दो महीने का उनको आराम दिया गया है, वो सेना के साथ एक अभ्यास सत्र का हिस्सा हैं। लेकिन अब धोनी के ऊपर एक बड़ी खबर आ रही है कि धोनी की Jersey को जब वो Retire हो जाएंगे तो उनकी Jersey को Retire किया जाएगा। वैसे इससे पहले भारत के महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर की Jersey भी Retire हो चुकी है, तो क्या धोनी की Jersey जब Retire, जब धोनी Retire होंगे उनकी Jersey को Retire किया जाएगा? उस पर बात कर, चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद है अमीन जी। अमीन जी, ये खबर है कि धोनी को सचिन का दर्जा दिया जाएगा। सचिन की Jersey Retire हुई थी, सचिन भारत के एक महान बल्लेबाज के तौर पर देखा जाता है, उनको भगवान कहा जाता है, तो धोनी की Jersey को भी Retire करने की जो खबरें आ रही हैं उनकी क्या खबर है वो?
हाँ, ये बिल्कुल सच है।
हम्म।
ये एक तरह से कहा जाए कि विश्व क्रिकेट में अगर जो ये Mahendra Singh Dhoni और सचिन तेंदुलकर का अगर जो नाम है वो एक बड़े स्तर पे लिया जाता है, बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है, तो BCCI इस पे विचार कर रही है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
अभी ये खबर है कि ऐ- ऐसा हो सकता है कि जब टी ट्वेंटी विश्व कप जो है होगा तो उसके बाद से Mahendra Singh Dhoni जो है Retire होंगे, तो इनके साथ साथ इनकी Jersey जो नंबर सात की पहनते हैं वो भी Retire होगी।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तरह से लग रहा है कि भारत में जो अब तक जितने भी क्रिकेटरों को सम्मान दिया गया है उसमें जो है Mahendra Singh Dhoni को जो सबसे बड़ा सम्मान देने की बात कही जा रही है और सम्मान BCCI करने करने की सोच रहा है, जिसमें जो है सचिन तेंदुलकर के दस नंबर की Jersey को Retire किया गया जब वो Retire हुए, तो उसी तरह से जो है धोनी की सात नंबर की Jersey को भी Retire किया जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक तरह से ये एक बहुत बड़ा सम्मान होगा। और Mahendra Singh Dhoni जो है एक बड़ा नाम है क्रिकेट की दुनिया का, एक बहुत बड़ा नाम है जो विश्व में भी वैसा विकेट कीपर बल्लेबाज अभी तक देखने को नहीं मिला। इस हाँ, कप्तान के तौर पर भी उन उनका जो माइंडसेट है ऐसा रहता है कि विरोधी जो है सोच भी नहीं पाते हैं कि ये क्या सोचे हैं, क्या करते हैं, उनकी रणनीति क्या है।
कप्तान के तौर पर भी। हम्म।
इस हिसाब से मुझे लग रहा है कि BCCI जो है उनको ये बहुत बड़ा सम्मान दे सकती है।
लेकिन जिस तरह से सचिन के समकक्ष आकर खड़े हो जाएंगे धोनी, क्योंकि भारत की तरफ से कहें तो ये दोनों ही खिलाड़ी होंगे, अगर धोनी की Jersey Retire होती है तो ये दो ही खिलाड़ी होंगे जिनकी Jersey Retire हुई है और जिनको इतना बड़ा सम्मान दिया गया। क्या सचिन के बराबर समकक्ष धोनी को खड़ा करना सही लगता है आपको?
नहीं, ये सही बात तो नहीं कही जा सकती, लेकिन किसी भी बैट्समैन की या किसी भी गेंदबाज की तुलना किसी से नहीं की जा सकती, क्योंकि उनकी बैटिंग जो है एक अलग तरीके थी, इनकी सोच अलग तरीके थी।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तरह से BCCI का सम्मान देना है, ये कोई लाइन में खड़ा करने वाली बात नहीं। इससे तो मुझे लगता है कि सचिन तेंदुलकर के साथ साथ सौरव गांगुली या और भी जो अदर क्रिकेटर हैं जिन्होंने क्रिकेट के लिए अपना योगदान दिया है, वो भी काफ़ी खुश हो गए हैं कि एक प्लेयर का इस तरह से सम्मान हो रहा है। तो आप उस नज़रिए से नहीं देखा जा सकता कि सचिन तेंदुलकर के समकक्ष खड़ा हो जाएंगे।
आपने सम्मान की बात करी तो अभी पिछले कुछ दिनों में काफ़ी सवाल भी उठे हैं जब से युवराज सिंह ने संन्यास लिया है कि जो खिलाड़ी टीम को इतना कुछ दे चुके हैं, टीम के लिए इतने साल प्रदर्शन किया है, उनको वो सम्मान नहीं मिलता जिन जिसके वो हकदार हैं। तो अगर धोनी को सम्मान मिल रहा है तो बाकी खिलाड़ी भी इस तरह की मांग करेंगे कि उनके लिए भी इस तरह का कोई प्रबंध BCCI करे।
लोकतंत्र है, सबको अपनी बात रखने का हक है। ये सचिन तेंदुलकर को जब ये सम्मान दिया जा रहा था या सचिन तेंदुलकर को जब यूपीए गवर्नमेंट में उनको भारत रत्न दिया गया तो कई बार ये सवाल उठे कि मेजर ध्यानचंद को नहीं मिला या इनको नहीं मिला या इनको भी देना चाहिए।
हम्म।
तो इस तरह की बातें लोग अपना अपना हक है, अपनी सोच है, अपनी बात रखते हैं। मानना न मानना सरकार या BCCI का अपना काम है।
हम्म।
तो ये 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 भी कहना सही है कि जो युवराज सिंह की आप बात कर रहे हैं तो हो सकता है युवराज सिंह को ऐसा लगा होगा, लेकिन ये बात फ्लोर फ्लोर पे आए और BCCI या और भी क्रिकेट, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के और भी अधिकारी इस बात को माने या ये जो अधिकारी हैं वो ये मानते हैं तो ये अच्छी बात होगी। लेकिन अगर Mahendra Singh धोनी का सम्मान हो रहा है तो मुझे नहीं लगता कि कोई क्रिकेटर इसका विरोध करेगा।
और भारत के लिए बड़ी बात होगी।
और ये हाँ, ये भारत के लिए बहुत बड़ी बात होगी।
आ, बिल्कुल, जैसे कि खबरें हैं कि टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद धोनी संन्यास ले सकते हैं, तो जब धोनी Retire होंगे तो उनकी सात नंबर की Jersey को भी Retire किया जाएगा। धोनी के लिए बड़ा सम्मान होगा भारतीय क्रिकेट टीम की तरफ से। तो क्रिकेट से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए। नमस्कार।